राजीव गांधी के नाम पे Khel Ratna Award था, लेकिन अब मेजर ध्यानचंद के नाम पे हो रहा है। आपकी पहली प्रतिक्रिया।
देखिए, जिस समय इस अवार्ड की शुरुआत भारत सरकार ने की थी, समूचे देश में उसी समय आवाज़ उठी थी कि ये अवार्ड ये राजीव जी के नाम पर नहीं होना चाहिए, मेजर ध्यानचंद के नाम पे होना चाहिए। इसमें कोई राजीव जी के अपमान की बात नहीं थी, लेकिन ये अवार्ड ऐसा था कि जो अगर मेजर ध्यानचंद के नाम से होगा तो सच में उस अवार्ड की गरिमा भी बढ़ेगी और जिनको मिल रहा है उनको भी बहुत उसमें खुशी होगी। और आज मुझे ऐसा लगता है कि जिस समय हमारी इंडियन हॉकी टीम ने, मेन टीम ने ब्रॉन्ज पदक जीता है, हमारी जो विमेन टीम है उसने भी बहुत सुंदर खेल दिखाते हुए बस थोड़े से से ब्रॉन्ज पदक उनका गया है। ऐसे समय देश के अंदर एक फिर लोगों के मन में मेजर ध्यानचंद जी की याद एक ताज़ा हुई है। और हम सब लोग इस बात को भी जान ले कि जिस समय हिटलर जर्मन ओलंपिक्स के समय कहते थे कि जर्मनी की नस्ल ये बड़ी नस्ल है और यही नस्ल जीत सकती है, हिटलर का अहंकार तोड़ने का काम मेजर ध्यानचंद जी ने किया और 8-1 से जर्मनी को हराकर भारत ने उस समय गोल्ड मेडल जीता था। तो मुझे लगता है कि इससे अच्छा मौका मेजर ध्यानचंद जी का नाम खेल रत्न पुरस्कार को देने का कोई और नहीं हो सकता। मैं आदरणीय प्रधानमंत्री जी का बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूँ।